हेलो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा SSC MTS exam 2024 का जो डेट है वो अक्टूबर है अक्टूबर से आपके exam सुरू हो जाएंगे इस चेनल पे आपको रोजाना क्लासेज के माध्यम से त्यारी करवाई जा रही है फ्री में बहुती अच्छी तरीके से तो सभी जने एक बार चेनल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकेशन ओन कर लीजिए रोजाना SSC MTS का वीडियो देखने के लिए आज के क्लास में हम टॉप 40 कोशन करेंगे जीके और जीएस के और ये सारे कोशन आपके exam के लिए बहुत important है क्योंकि paper इसमें से ही आएगा तो सारे कोशन रट लीजिएगा तो selection चाहिए तो पूरा क्लास का last कोशन तक पूरा क्लास देखा कीजिए बिना skip किये हुए क्लास को पूरा last कोशन तक attend किया कीजिए तो start करते हैं आज का पहला कोशन first question में पूछा गया है the chemical name of quartase is quartase का रासानिक नाम क्या होता है तो quartase का रासानिक नाम होता है दोस्तों sodium silicate option D is question का correct answer है next question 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 number 2 plasma को पदार्थ की चोथी अवस्ता के रूप में किसने वर्नित किया था who described plasma as the fourth state of matter तो दोस्तों इसे जो है ना वर्नित किया था Irving Lang Muir ने option A is question में correct answer हो जाएगा next question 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 number 3 निमन में से कोन सा acid पाचन रस में पाया जाता है which of the following acids is found in digestive juices तो ये जो है ना hydrochloric acid पाया जाता है पाचन रस में option D is question का correct answer है next question दूद दही में क्यों जमता है देखिए why does milk curd देखिए दूद है ये दही में जमता है जिवानों के विकास से बैक्टीरिया ग्रोथ के करण जो है ना दूद दही में जमता है option D is question का right answer हो जाएगा next question है आग भुजाने वाली gas कोन सी है देखिए जो आग भुजाने वाले जो यंत्र होते हैं ना उनमें carbon dioxide gas भरा होता है option C is question का correct answer हो जाएगा next question आपके सामने इनमें से कौन सा भोतिक परिवर्तन है which of the following is a physical change देखिए इनमें से भोतिक परिवर्तन जो है ना वो होगा लोहे की छड़ी के चुम्ब किया करन देखिए दोस्तों magnetizing of an iron road जो है ये क्या है एक भोतिक परिवर्तन है option B is question का right answer होगा next question आपके सामने है carbon का जो शुदतम रूप है वो किसे बोलते हैं अपने very important question एक्जाम में आता रहता question है ये देखिए carbon का जो शुद रूप होता है ना वो diamond हीरा को बोला जाता है option C is question का right answer होगा next question है bauxite is an or of bauxite जो है ये आयशक होता है किसका bauxite जो है ये दोस्तों aluminium का एक आयशक होता है option D is question में right answer होगा next question देख लेते हैं फटाफट से next question है photographic film coating में निमन में से किस धातु का लवन उपयोग किया जाता है salt of which of the following metals is used in photographic film coating तो इसमें अपने यूज करते हैं silver का option C is question में right answer होगा next question है अनाज को सरंग्शित करने के लिए परियोग किया जाता है जो रसायन होता है देखिए अनाज को सरंग्शित करने के लिए जो हम रसायन यूज करते हैं उसे बोलते हैं sodium benzoate option B is question का correct answer हो जाएगा इस question में next question आपके सामने है देखिए वन्य जीव सरंग्शन के लिए भारत का पहला आनुवन्शिक bank किस सहर में उधगाटन किया गया है वन्य जीव सरंग्शन के लिए भारत का जो पहला आनुवन्शिक bank है ये दोस्तों इस question का right answer होगा next question आपके सामने है निमन लिखिट में से कोनव सा कथन इसमें सही है ये बताना है चार कथन दिये गएं तो मैं आपको बता दूँ आप रीड कर लीजी एक बार ये तिनो ही कथन गलत दिये गए हैं जो कथन D है ना ये बिल्कुल सही है भारत में मुद्रा जारी तथा उसके परबंदन करने का अधिकार केवल रिजो बैंक ओफ इंडिया भारतिय रिजो बैंक के पास ही होता है तो यहाँ पे option D वाला कथन ही right होगा ठेक है दोस्तों next question आपके सामने है कोन सा बंदरगाहा भा बारा द्वीप हल दिया चेन नहीं ये तीनों ही जो बंदरगाह है ना ये भारत के पूर्वी दक्षिन भाग में स्तित हैं पर मार मागाओ जो बंदरगाह है ये आपका पूर्वी दक्षिन भाग में नहीं है तो option D is question का right answer होगा देखिए मार मागाओ जो बंदरगाह है य भारत के दक्षिन पस्चिम भाग में स्तित है next question कौन सी तरंगे केवल धरातल के पास ही चलती है which waves pass through the surface only देखिये surface only पे जो है ये L तरंगे ही चलती है option C is the right answer next question आपके सामने भारत में सबसे विस्तरत करतिम जील कौन सी है देखिये जो largest artificial lake in India वो गोविन सागर को बोला दाता है option B is the right answer देखिये दोस्तों सबसे विस्तरत करतिम जील गोविन सागर है और सबसे विस्तरत खारे पानी की जील चिलका जील है याद रखेगा ये distance of light प्रकास की दूरी का unit होता है option B is question का right answer होगा next question आपके सामने पोधे का कोन सा भाग है जो प्रकास की और वरदी करता है which is the part of a plant which grows towards the light तो ये जो है न श्टीम होता है तना वाला भाग जो है ये प्रकास की और वरदी करता है option B is question का right answer होगा next question है निमन लिकित में से किसने गुलाम गिरी लिखा है who among the following has written गुलाम गिरी तो ये लिखा है जो तीबा फुल एने option C is question का correct answer होगा वीडियो पसंदार है तो साथ साथ में वीडियो को like, share और इस चैनल को जुरूर subscribe कीजिएगा next question है भाप अंगार gas किसका मिस्रन होता है water gas is the mixture of carbon monoxide and hydrogen तो यहाँ पे हमारा जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा option B देखिए जो भाप अंगार gas है ये carbon monoxide और hydrogen gas का मिस्रन होता है option B is question का right answer होगा next question है रुपया शब्द का परियोग सबसे पहले किसने भारत में अपने सासनकाल के दोरान शुरू किया था who used the term rupee during his rule in India तो ये सबसे पहले जो है ना शुरू किया था शेर सहा सुरी ने option B is question का correct answer है next question helium से भरा गुबारा वाईउ में उड़ने लगता है क्योंकि देखिए दोस्तों a balloon filled with helium rises in the air because तो जो है ना इसका जो answer होगा वो होगा option C helium का जो घनत्व है वो वाईउ से कम होता है इसलिए helium से भरा जो गुबारा है वो वाईउ में उड़ने लगता है option C is question का right answer होगा next question है निकट दरश्टी से पीडित व्यक्तियों को किसका परियोग करने की सलहा दी जाती है जिन्हें जो है ना हवाओं का देश के रूप में भी जाना जाता है which country is also known as the country of winds देखे दोस्तों हवाओं का देश के नाम से डेनमार्क को जाना जाता है option B right answer होगा next question है कच्चा तेल किन चटानों में पाया जाता है crude oil is found in which type of rocks तो ये जो है ना साधी परकार की चटानों में पाया जाता है कच्चा तेल option C right answer है next question photography में जो प्राथ्मिक रंग है वो कौन से होते हैं the primary colors in photography are तो ये होते हैं red, blue and green लाल, नीला और हरा option B is the right answer next question रहेगा यहाँ पे हमारा 1953 में गठित राज्यों पुनर गठन आयोग की सिफारिसों के बाद कितने राज्यों और केंदर साशित प्रदेस बनाए गए थे तो इस समय देखे 14 states और 6 UT 14 राज्यों और 6 केंदर साशित प्रदेस जो हैना बनाए गए थे option B right answer होगा देखे दोस्तों राज्यों के पुनर गठन आयोग या फजल अली आयोग ने राज्यों के 4 तरह वर्गिकरन को समाप्त करने और 16 राज्यों और 3 केंदर साशित प्रदेसों के निरमान का सुझाव दिया था लेकिन 1 नौवमर 1956 को केवल चौदा राज्ये और छे केंदर साशित प्रदेसों बनाए गए थे नेक्स्ट कोशन आपके सामने है टुंड्रा क्या है देखे टुंड्रा जो है न ये एक cold climate इसको बोलते है ठंडी जलवाई हूँ option C right answer होगा next question है निमन लिखित में से कोन सी जील रूस में स्थित है which of the following lake situated in Russia देखे रशिया में जो है न बेकाल जो जील है वो स्थित है option C right answer होगा दोस्तों जो बात करें याँ पे अपने बालकस जील की तो ये कजाकिस्तान में स्थित है बेकाल जील रूस में स्थित है पैंगोंग जील तीबत में स्थित है और विक्टोरिया जील जो है ये एक अफरीकन जील है next question सोर मंडल में सबसे गरम ग्रह कोन सा है which is the hottest planet in the solar system तो ये है Venus शुकर ग्रह जो है ना ये सोर मंडल का सबसे गरम ग्रह है option C is the right answer next question रहेगा यहां पर हमारा भारत में 20 तरिये पंचाइती राज प्रनाली का प्रस्ताव किस ने रखा था the two tier पंचाइती राज सिस्टम in इंडियावाद proposed by the अशोक महता कमीटी अशोक महता समीटी ने जो है ना भारत में 20 तरिये पंचाइती राज प्रनाली का प्रस्ताव रखा था option B right answer हो जाएगा इस question में next question देख लेते हैं फटाफट से एक रुपे के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं देखे दोस्तों एक रुपे का जो नोट है उस पे हस्ताक्षर होता है फाइनेंस सेकेटरी का वित सचीव का option D is question का correct answer होगा next question आपके सामने है स्वेत करांती क्या है white revolution is तो यह होता है दोस्तों growth of milk and milk products दुग्द एम दुग्द उतपादकों का विकास इसे बोलते हैं स्वेत करांती option C right answer होगा इस question में next question है मजदूरी निधी सिधान्त किसके द्वारा प्रती पादित किया गया था देखे दोस्तों जो मजदूरी निधी सिधान्त है इसे प्रती पादित किया था J.S. Meal ने option B is question में right answer हो जाएगा next question देख लेते हैं फटाफट से who invented the telegraph telegraph का अविश्कार किस ने किया तो telegraph का अविश्कार किया था Samuel Morse ने option B is the right answer next question है और उसे पहले देखिए 1837 में Samuel Morse द्वारा telegraph प्रनाली का अविश्कार किया गया था अगरा question आपके सामने निमन लिखित में से कोन खगोल सास्त्री था who amongst the following was an astronomer तो ये थे आरे भट option A यहाँ पे हमारा right answer होगा next question है प्रत्यक्सकर सहीता निमन लिखित में से किस से समन्दित होता है the direct taxes code is related to which among the following तो ये समन्दित होता है income tax I कर से option A is the right answer और इस वीडियो का last question है question number 40 और ये रहेगा आज का आपका homework question इसका answer दिना है आपको comment section में किस वाई सराई के समय rollet act पास हुआ था सबसे पहरे तो आपको बताना है rollet act कब पास हुआ था और किस वाई सराई के time में ये दोनों ही question का answer आपको comment section बताना है वीडियो चलगा तो वीडियो को like करें वीडियो को share करें और साथ में चैनल को subscribe करके notification bell को भी on कर लें